राघवपुर नाम का एक गांव था जहां पर एक तांत्रिक हुआ करता था। उसे बहुत सारी तांत्रिक विद्याएं आती थी। वो इन सबको अच्छे काम के लिए ही इस्तेमाल किया करता था, पर गांव के लोग उस पर भरोसा नहीं करते थे और मानते थे जैसे उससे सबको खतरा हो। उसको सबसे दूर रखा करते थे, कोई उसे पास नहीं आने देता था। फिर भी वो लोगों की बात का बुरा नहीं मानता था, क्योंकि वो अपनी पत्नी और बच्चे कीर्ति और बालू के साथ खुशी से रहता था। कई दिन यूं ही बीते। अचानक सेहत बिगड़ने की वजह से वो बीमार रहने लगा। उनके इलाज में बहुत सारे पैसे खर्च हो जाते हैं। जितना उनके पास जमा पूंजी थी सब कुछ उसी में खर्च हो जाता है, फिर भी कोई फायदा नहीं हुआ। उनके बच्चे, पापा आपको क्या हुआ है पापा? यूं बच्चे रोए जा रहे थे। उसकी पत्नी भी फूट फूट कर रो रही थी।
मैं इसलिए नहीं रो रहा कि मैं मरने वाला हूँ, बल्कि ये सोचकर रो रहा हूँ कि मेरे जाने के बाद ये गांव वाले तुम्हारे साथ कैसे बर्ताव करेंगे। मेरे लिए खुशी का मतलब तुम ही थे। लोगों ने चाहे जितना भी भला बुरा कहा, मैंने बुरा नहीं माना, क्योंकि मेरे साथ तुम सब थे। ना जाने मेरे बिना तुम्हारा क्या होगा।
यूं कहते कहते ही वो चल बसा।
आप मुझे छोड़कर कैसे चले गए? सुनिए ना
पापा, उठिए ना पापा,
उठो ना पापा।
यूं जोर जोर से रोने लगे। उसके मरने की खबर पूरे गांव में फैल गई। उसके अंतिम संस्कार के लिए गांव से कोई भी नहीं आया। इसकी वजह ये थी कि वो एक तांत्रिक था। पत्नी अपने पति के लाश को कंधे पर उठाकर स्मशान तक ले जाती है। बच्चे भी उसके साथ ही चल देते हैं। ये देखकर गांव वाले सभी वहां पहुंचे।
नहीं नहीं, तुम्हारे पति को यहाँ जलाना या दफनाना मंजूर नहीं होगा। ना जाने इनके शरीर में किन किन की आत्माएं हैं, क्या पता गांव में ही फैल जाए। मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, मेरे पति ने कभी भी अपनी विद्या को गलत काम में इस्तेमाल नहीं किया है। वे बहुत अच्छे थे, कृपया हमें उनका अंतिम संस्कार करने दीजिए।
ऐसा कहकर वो विनती करने लगी, पर किसी ने उसकी बात नहीं मानी।
आप लोगों में थोड़ी भी दया नहीं, कोई इंसानियत भी नहीं।
ऐसा कहकर बड़ी दुखी होकर अपने पति को फिर से वो घर वापस ले गई और वहीं पर उन्हें दफना दिया। तब से वो वहीं पर रहने लगे। वो लकड़ियां बेचकर पैसे कमाया करती और उसी से अपना घर चलाती थी। बच्चे भी अपने बगीचे में खिलने वाले फूलों को तोड़कर पास वाले गांव में बेचकर पैसे कमाया करते थे। इस तरह तीनों काम कर अपना घर चलाते थे। कुछ दिन यूं ही बीते। अचानक एक दिन आंधी तूफान की वजह से उनका घर ध्वस्त हो जाता है, जिससे अब उनके पास छत नहीं थी। पति के समाधि के पास आकर वो रोते हुए बोली,
ऐसा दर्द किसी भी औरत की जिंदगी में ना आए। आपकी इतनी अच्छाई के बावजूद भी आपको इतना बुरा नाम आया और हमारी जिंदगी यूं बिखर गई।
ऐसा कहकर वो बहुत दुखी होने लगी। बारिश बहुत तेज हो रही थी। बच्चों के लिए छत का बंदोबस्त करने के लिए वो दर दर भटक कर आर्थिक मदद की गुहार लगाने लगी, पर कोई भी उसकी सहायता नहीं कर रहा था।
कोई मदद नहीं करने वाला, ये जानकर भी मेरा आना गलत ही हुआ।
ऐसा सोचकर उसने अपने पल्लू के आड़े अपने दोनों बच्चों को ढक कर रखा और खुद भीगती रही। उसे इस तरह देखकर एक बूढ़ी औरत ने कहा, बेटा यहाँ आओ। उसके इस तरह बुलाने पर वो अपने बच्चों को लिए वहां पर गई।
मैं तुम्हारे बारे में सब कुछ जानती हूँ, तुम कितनी मेहनत कर रही हो ये भी जानती हूँ। मैं घी बेचने का व्यापार करती हूँ, लोगों का आना जाना चलता रहता है, इसलिए घर में नहीं रख सकती। लेकिन घर के पीछे एक टॉयलेट है, तुम चाहो तो उस शौचालय में रह सकती हो। इससे ज्यादा मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकती।
उस पर माँ ने कहा,
आपके नेक दिल के लिए मैं सदा आपकी आभारी रहूंगी। जैसे अभी हालात है, हमें कोई भी जगह चल जाएगी।
ऐसा कहकर वो बच्चों के लिए उस टॉयलेट में गई। तब से वो वहीं पर रहने लगे। कुछ दिन यूं ही बीते। वो तीनों वहीं पर पकाकर खाते और वहीं पर सो जाया करते थे। माँ और बच्चे सवेरे जल्दी उठकर अपने काम पर जाया करते ताकि वो किसी के नज़र में ना आ पाए, और देर अंधेरा होने के बाद ही वो घर वापस लौटा करते थे। चाहे जितनी भी भूख लगती, वे तीनों राह देखा करते और अंधेरा होने के बाद ही शौचालय वापस लौटकर खाना पकाकर खाया और सो जाया करते थे। इस तरह बड़ी मुश्किलों से उनका जीवन बीत रहा था। कुछ दिन बीत जाने के बाद गांव के लोग बात कर रहे थे कि देर रात उस शौचालय से धुआं निकलता है। गांव वाले उस बूढ़ी औरत के पास जाकर पूछते हैं कि आखिर बात क्या थी। तब बूढ़ी औरत ने कहा,
लकड़ियों के चूल्हे पे मैं पानी गर्म करती हूँ।
ऐसे उसने झूठ कहा।
भला इतनी रात आपको पानी गर्म करने की क्या जरूरत, सच बताइए।
इस तरह वो बार बार उसे पूछने लगे। वो भी बार बार झूठ बोलती रही, जिससे उन्हें शक हुआ और उन्होंने भीतर जाकर देखा। वहां पर कपड़ों का बस्ता और चूल्हा देखकर उन लोगों ने उससे पूछा कि यह सब क्या है। तब बूढ़ी औरत को सच बताना ही पड़ा।
उसके पति की सच्चाई जानने के बाद भी आपने उन्हें यहाँ आश्रय क्यों दिया?
तब बूढ़ी औरत ने कहा,
वो इसलिए क्योंकि मैं इंसान हूँ, मुझ में इंसानियत है। जब तक वो जिंदा था उसने अच्छे काम के लिए ही अपनी विद्या को इस्तेमाल किया था। क्या तुम्हें कभी उससे कोई हानि पहुंची है, बताओ?
इस तरह एक एक से उसने पूछा। सभी ने शर्म में अपना सर झुकाया। उसने सभी को सबक सिखाकर वहां से वापस लौटा दिया। देर रात होते ही वो औरत अपने बच्चों के लिए वहां पर आई।
बेटा, अब तुम्हें वहाँ रहने की कोई जरूरत नहीं, मेरे घर पर रह सकती हो। ऐसा कहकर उसने पूरी बात उसे बताई। उसकी बात सुनने के बाद उस औरत की आंखों से खुशी के आंसू झलक पड़े। उस दिन से उन तीनों ने शौचालय छोड़कर उसी औरत के घर में रहते हुए समय पर खाया करती और बच्चों को खिलाया करती थी और उसी औरत के साथ खुशी से रहने लगी थी।
नूतनपुर नाम के एक गांव में प्रताप नाम का एक जमींदार हुआ करता था। धन, दौलत और जायदाद बहुत थी उसके पास, पर बेटे कुमार को जन्म देते ही पत्नी सुजाता चल बसी थी। तब से प्रताप अपने बेटे की बहुत लाड़ प्यार से परवरिश कर रहा था। महेश को बाइक पर रेस लगाना बहुत अच्छा लगता था, इसलिए जब भी बाइक की रेस होती वो अपनी बाइक को तोड़ मरोड़ कर खटारी कर वापस ले आता और फिर से नई गाड़ी खरीदा करता। इस बात से प्रताप हमेशा नाखुश हुआ करता। वो हमेशा ये सोचता कि कोई ऐसी गाड़ी बने जो कभी न टूट पाए। उसी गांव में सुरेश नाम का एक गरीब किसान रहा करता था। उसके पास फसल उगाने के लिए खुद की जमीन नहीं थी, इसलिए वो दूसरों के जमीन पर मजदूरी किया करता था। उसी कमाई से अपनी पत्नी और बच्चों की देखभाल किया करता था। उसकी पत्नी का नाम मंगला था, बेटी कीर्ति और बेटे का नाम बालू। जितनी कमाई वो कर पाता था उसी में अपना घर चलाकर बच्चों को सरकारी स्कूल भेजा करता था। पर उन दोनों बच्चों को अपने माँ-बाप की तरह गरीब होकर रहना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। एक दिन सूखा सूखा जब खाना खा रहे थे तब कीर्ति ने कहा, माँ क्या है ये, तो कभी अचार के साथ खाना दे देती हो, कभी नींबू के रस के साथ और आज टमाटर के साथ, हमेशा यही। पर कभी तुमने अंडे के साथ, चिकन के साथ या मटन के साथ खाना नहीं खिलाया माँ। सूखा सूखा खा रहे अपने दोनों बच्चों को यूं सवाल करते देख माता पिता कुछ न कह पाए, बस एक दूसरे की ओर चुपचाप देखे जा रहे थे। दीदी के इस तरह पूछने के बाद बालू ने सोचा कि वो भी कुछ पूछेगा।
हाँ बाबूजी, मुझे टमाटर के साथ खाना नहीं खाना, मुझे भी मुर्गी खानी है।
उस पर सुरेश ने कहा, हम बहुत गरीब हैं बच्चों, मुर्गी लाने जितने पैसे हमारे पास नहीं। जिस तरह पेड़ पर सब्जियां उगती है उस तरह मछली या मुर्गी नहीं उगती। जितना हम कर पा रहे हैं उतने में ही हमें समझौता करना होगा। ये सुन कीर्ति बोली,
पापा आप हमेशा खेती करने जाते हो ना, तो जैसे किताबों में लिखा है क्या वैसा आपको कहीं भी सोने का अंडे देने वाला बतख नहीं दिखा?
उस पर सुरेश ने कहा, सुनो बेटी, इस पूरी दुनिया में ऐसा कोई बतख नहीं जो सोने का अंडा देती हो।
होते हैं पापा, जैसे टीचर ने बताया आप जैसे एक गरीब किसान को सोने का अंडा देने वाला बतख मिल गया था। वो हर दिन एक सोने का अंडा दिया करती, वो हर दिन एक अंडा बेचा करता और जल्दी ही धनवान बन गया था। ऐसा सोने का अंडा देने वाला बतख आपको क्यों नहीं मिला?
बेटी के किए सवालों का पिता के पास कोई जवाब नहीं था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि बेटी को कैसे समझाए। वो बार बार यही पूछे जा रही थी कि हम धनवान क्यों नहीं हो रहे।
बेटा, तुम्हारी कहानी वाले दिनेश को मैं पूछता हूँ कि उसे सोने का अंडे देने वाली बतख कहाँ मिली। मैं भी वहीं से लाऊंगा, ठीक है? पापा की ये बात सुनते ही कीर्ति और बालू ये सोचकर खुश होने लगे कि अब उनके पास भी सोने का अंडा देने वाली बतख आएगी और वे लोग भी धनवान हो जाएंगे। ऐसे ही दिन बीत रहे थे, पर पिता सुरेश कहीं से सोने का अंडा देने वाली बतख नहीं ला रहे थे। जब भी बच्चे पूछा करते, वो उनसे कहता कि किताब वाला दिनेश नहीं मिला, इसीलिए अब तक नहीं ला पाया। यूं ही बात को टाल रहा था। कीर्ति और बालू की समझ में आ जाता है कि उनके पिता उनसे झूठ कह रहे हैं। एक दिन कीर्ति और बालू स्कूल जाते हुए रास्ते में इस तरह बात कर रहे थे।
बालू, अब तो क्या कहता है, अब हम क्या करें? मुझे लगता नहीं हम कभी धनवान हो पाएंगे। लगता है हमें ऐसे ही सूखा खाना और सूखी रोटी ही खानी पड़ेगी। मुझे भी यही लगता है दीदी। वैसे तुमने कहा था ना तुम आज अपनी टीचर से पूछोगी कि सोने का अंडा पाने वाले उस किसान का गांव कौन सा है। क्या उन्होंने बताया दीदी? नहीं बालू, टीचर ने कहा कि वो एक काल्पनिक कथा है। उन्होंने कहा कि ऐसा कोई बतख कहीं नहीं होता। उन्होंने कहा कि कोई भी चीज़ बहुत मेहनत करने से मिलती है और मेहनत का फल मीठा होता है। हाँ दीदी, मेरी टीचर ने भी ऐसे ही कहा।
यूं बात करते हुए स्कूल से घर लौट रहे उन दोनों को गांव के बीचों बीच शंकर दादाजी ढोल बजाते हुए नजर आए। दोनों उनके पास गए। शंकर दादाजी ने जोर से ढोल बजाया।
गांव के जमींदार ने सभी गांव वालों को चौराहे पर इकट्ठा होने के लिए कहा है। कृपया सभी यहाँ पर आए, एक लाख रुपए का इनाम जीतने का अवकाश पाए।
एक लाख रुपए का इनाम सुनते ही कीर्ति और बालू की आंखें चमक गई। पूरी जानकारी हासिल करने के लिए अपने माता-पिता के साथ वे दोनों चौराहे पर पहुंचे।
दीदी, जैसे उन्होंने कहा अगर हम वैसी मोटर बाइक बना पाए तो वो हमें एक लाख रुपए देंगे, इतना तो मैं समझ गया।
हाँ भाई, यही तो।
तो अब देर किस बात की दीदी, हमारे पास मिट्टी भी तो है। जल्दी से चलो, हम दोनों मिलकर मिट्टी से मोटर बाइक बनाते हैं, एक लाख रुपए का इनाम जीत जाएंगे।
ऐसा सोचकर कीर्ति और बालू अपने घर के लिए निकले। घर पहुंचकर माता-पिता से उन दोनों ने बताया कि दोनों मोटर बाइक बनाना चाहते हैं। उनकी बात के लिए माता-पिता ने भी हामी दी। तब भाई और बहन दोनों मिलकर घर के पिछवाड़े से बहुत सारी मिट्टी खोद कर लाते हैं और बहुत मेहनत करने के बाद वे दोनों मिट्टी की एक मोटर बाइक बना लेते हैं। बाइक को देखकर तब सुरेश ने कहा,
बच्चों, तुम दोनों ने मिट्टी से मोटर बाइक बहुत बढ़िया बनाया है, पर इस बात का ध्यान रखना होगा कि ये टूट न पाए, वरना इसके बदले में तुम्हें कोई इनाम नहीं मिलेगा। तुम दोनों जानते हो ना?
हम जानते हैं पापा।
ऐसा कहकर वे दोनों मिट्टी की मोटर बाइक लेकर जमींदार के पास जाते हैं। उन्हें अपनी बनाई बाइक बताते हैं। महेश ने उस मिट्टी के बाइक को बहुत रफली चलाकर देख लिया, फिर भी बाइक को कुछ नुकसान नहीं हुआ। महेश को भी कुछ नहीं हुआ। इससे जमींदार खुश होकर कीर्ति और बालू को एक लाख रुपए दे देते हैं। पैसे लेने के बाद कीर्ति और बालू ने भी सोचा कि अब से वे लोग भी धनवान हैं और ऐसे मानकर खुश रहने लगे।